पुष्पुराजगड अंतरगत पडरी पंचायत के चौरादादर का एक मामला सामने आया है जहां गाउं के लोग कैसे रोजाना सुभा होते ही अपने घर से दो किलो मीटर दूसरे गाउं में जंगली पहाडी रास्तों से होकर पानी भनने के लिए पहुशते हैं और अपने सूखे कंठों की प्यास बुझाने के लिए रोजाना इसी दिन चर्या से गुजर रहे हैं आप देख सकते हैं तस्वीरों में कैसे ग्रामीन लाइन लगा कर पानी के लिए अपनी बारी का इंतिजार कर रहे हैं यहां के लोग सदियों से पीने के पानी की समस्या से जूज वहीं चोरा दादर गाओं में ही करीब 45 घर के लोग निवास रहे हैं वहीं पी एची विभाग ने बकान गाओं में बोर भी करवाया था और कहा जा रहा था कि पहाड चड़ कर पानी पहुचाएंगे पर 6 महिने से 6 महिने गुजर चुके और बोर ऐसा का ऐसा ही पड़ा तो इस गाओं में पी एची विभाग ने पूर्व में दो से तीन हेंट मंप खनन करवाए पर किसी काम के नहीं रहे अब ऐसे में सवाल पी एची विभाग के उन जिम्मेदार अधिकारियों पर उठ रहा है कि क्या इस गाओं में बोर कराने से पहले विभाग ने सर्वे न सुनवाई तक में आवेदन दिया तो वहीं जनपत पंचायत पुष्पराजगड के अध्यक्ष मिथलेश सिंग मरावी ने कहा कि मामला मेरे संग्यान में हैं जल्धी कलेक्टर से बात कर पानी की व्यवस्था उपलब्द करवाई जाएगी वहीं पी-एची विभाग के पी- पानी उपलब्द करवाएंगे इस बच्पन से जेलते आ रहे हैं गाव में पानी का सुगदा कुछ नहीं है सकेटरी सरपंच भी धाय को बोलते हैं तब पर इसलते नहीं हो रहे हैं गाव में नल सिस्टम बोल सिस्टम होना साबसे जादा चार बजे रात उतर्थ वकान्व पानी घड़ा लाएके को गिर था हैं को उठ यथ हैं हमार धर सासन नहीं देखा नराजवभा देखा यह त्रह्ड़ दादर्ला वोर्ट की लाइक देखता है झाव पानी तहां हमारी हैं पानी नहीं मिले तहां कोई ववास्त नहीं आए राजपाल के अभी भाइशन के समय में भी हमने ये बात को रखा है कि पुस्पराजगर की सबसे बड़ी समस्या सुद्ध पानी की है ये देश में कानून है ये हर वेक्ति को सुद्ध पानी पीने का अधिकार है लेकिन चवरा दादर ही जैसे अन गाओं जो जहां आज एक छोटे छोटे जो जीवित जब नाले हैं उनमें जिरिया बना लेते हैं लोग वहीं गाय भी पानी पी रहे हैं वेक्ति मनुष भी पानी पी रहे हैं जब पानी यहां बर्शात में तो हो कुछ चल जाते हैं यह पान करे बहुत समस्या है औहम यह परशान है यहती है जंगल में जंगलॖ रासकर त shaking okay अहीं चड़कर आते हैं चाहरफा दादर का पानी को समस्या है ज сторону हई है मेरे संग्यान कहिए भी आया है बहुत बॉर से भाई बंदूों लोग कॉं काफी परयसाल हों कि पानी दूर स तो इसके बारे मेरे संग्यान में आया है, मैं कलेक्टर साहब से बात करूंगी. वहां से तेज अल्यक्ट करने की योजना बनाया है और उसमें हम सफल हो जाएंगे कि वकान में अब पानी मिल गया है बहराल इस गाउं में ग्रामिनों की परेशानी साफ दिखाई पड़ रही है इस मामले पर सब आश्वासन दे रहे हैं देखने वाली बात यह हो कि कि इस काउं के लिए शासन प्रशासन कौन सा स्थाई कदम उठाता है और कब तक जिससे की ग्रामिनों की समस्या का समधान हो सके बहराल वर्तमान के सिती बद हाल ही नजर आ रही है अनुपपूर से समधाता उंकार सिंग की रिपोर्ट और इसी खबर पर हमारे साथ समधाता उंकार सिंग जुड़े हुए हैं उंकार जैसा कि हमने देखा कि ग्रामीन लगतार शिकायद कर रहे हैं कि उन्हें पानी की समस्या से कैसे जूजना पड़ रहा है या आप समझ सकते हैं कि एक इंसान के लिए पानी कितना जरूरी है लेकिन अगर बात की जाए जिम्मिदारों की जिम्मिदार अपनी जगा आश्वासन जरूर दे रहेते हैं लेकिन क्या कहा जा सकता है कब तक समस्या करने बारण हो पाएगा देखें मैं आपको बता देना चाहरा हूँ अजादी के 76 साल बीच चुके हैं और सिस ग्राम्य वाकियों को नेपाओं के वादे ही ही ले हैं उन्हें कोई प्रूप से बिकास नहीं प्राप हुआ है अमरित महसो कर लीजे और बिकासरब यात्रा कह जीजे जांने नहीं रहते हैं फिवह देखा है कि 3…4 किलोमीटर तक लोग साथेथों हैं, तक हंदी के सहारें, सूबा कावह रस्तों के सहारें सामी भारं में जाते हैं, तक व्रस्तों यहिनी देखें हां ए फाल हू टीकी केर सभी गुजरते हैं कि छंपसंद्वी उन्हों न वीघर किया अभी सिधी की वला स्नील निके धुरवे Х conservation का कहना, जो गांऊ वहां पर Бकान, वहां पर हैTransinshand तो वहां से पानी पहुंचाने की उन्होंने समस्या जो है वहां से पानी निकाल कर और ग्राविनों तक पहुंचाने का हल निकाला है यह बात उन्होंने कई है लेकिन यह कब तक इस समस्या का निवारण होगा कब तक वहां खुदाई होकर और जो पानी है वो पहुंचाया ज लेकिन वो सिर्फ नाम के हैंड पंप लगी और एक बोर भी करवाया गया लेकिन वह भी नाम कर रहा देखे वहाँ पर जो भी जितने भी नल्कुस होते पुस्तराजगर इंटीरियर छेत्र होने के नाते कोई सारवे नहीं कराए जाता है पानी कर लेबल कितना है और पुस्तराजगर जो है जहां बखाद बताय जा रहे तो किस्तर हो नीची है बखान में भाकी चोगाद आगर क अधिकारियों के संग्यान में है उसके बाद भी यह सब के संग्यान में हैं संग्यान में है यहां तक कि मामी मुख मंत्री जी कि देखने वाली बात होगी कि आखिर कव तक ग्रामिनों की समस्या का समधान हो सकता है आप जो भी आपके पास अब्डेट इस खबर को लेकर आता है वे हमें अब्डेट डीजेगा हम लगतार एमके निउस के माध्यम से जन जन तक यह चीज पहुंचाएंगे कि आखिर जो जल से जल सुनी जाए जिम्मेदारों से यह आगरे है कि जो ग्रामिनों की समस्या है पानी की समस्या है या अन्य सुवीधाई भी उन तक नहीं पहुंच पारी है तो वह इसका जल से जल निराकरण करने का प्रयास करें बहुत-बहुत शुक्रिया उंकार सिंह आपकी तमाम और समय पर इन्हें पानी नहीं मिल पाता है पहले भी बगान गाओं में और आसपास के शेत्र में हैंड पंप लगाए गया बोर भी लगाया गया इसके बावजुद भी समस्या पानी की बदी रही देखने वाली बात होगी कि आखिर कब तक जिंबिदार इस पूरे मामले को स काल सकींगे